Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, जानेंगे आपके पर्सन अभी आपको लेकर कैसा फील कर रहे हैं राइट नाउ, क्या फीलिंग्स हैं, क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं आपको लेकर और क्या आपको मैसेजेस देंगे। ठीक है, ये सारी बातें पता लगाएंगे। स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। गाइज, ये general reading है तो हो सकता है आप सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और रीडिंग ये timeless है तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। Page of Swords, Knight of Wands, the Wheel of Fortune, Queen of Wands and Justice, King of Pentacles, Chariot, Knight of Swords, दो नाइट्स के कार्ड हैं यहाँ पर, Ten of Wands, sorry Ten of Swords and we have Ace of Wands. Page of Pentacles का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक से। ओके, हम्म, तो यहाँ पर है Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, Gemini, Libra भी है यहाँ पर और कैंसर है यहाँ पर। तो ये तो कुछ स्ट्रॉन्ग साइन आए हुए हैं, बाकी एलिमेंट यहाँ सारे हैं। ओके, क्या फील कर रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं आपको लेकर? देखो, आपके लिए तो इसके मन में हमेशा रोमांटिक फीलिंग्स रही हैं, चाहे आप, आपके बीच में बात होती है या नहीं है, लेकिन फिर भी आपको लेकर काफ़ी अट्रैक्शन है, रोमांटिक फीलिंग्स हैं। आप दोनों के बीच में लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन दिख रहा है या फिर कास्ट का इशू है, ये तो यहाँ पे कंफर्म है। और ये पर्सन अभी आपको स्टॉक करते हैं सोशल मीडिया पर। ओके, ये आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं लेकिन अफसोस कर नहीं पा रहे हैं बिकॉज हो सकता है कुछ हार्डशिप्स आपके पर्सन भी फेस कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत जल्दी विक्ट्री की तरफ मूव कर रहे हैं। ठीक है, अपने सक्सेस की तरफ, या इसको अपना बिजनेस एस्टेब्लिश करना है या फिर जॉब में अच्छा परफॉर्म करना है, अच्छे प्रोजेक्ट्स पर काम करना है, अच्छी स्ट्रेटजी बनानी है, कुछ इस तरह से काम कर रहे हैं ये पर्सन। लेकिन अगर इसने आपको बहुत दुखी किया है तो उसके लिए सॉरी भी फील कर रहे हैं राइट नाउ।
ये चाहते हैं आपको सॉरी बोलें, क्योंकि हो सकता है आप दोनों के बीच में अच्छी केमिस्ट्री होने के बाद भी कॉन्टीन्यूस बात मतलब कॉन्टीन्यूसली बात नहीं हो रही है। लेकिन जो भी है, ये आपका डेस्टाइन कनेक्शन है। इस पर्सन को भी ये बात फील होती है। देखो, अगर आप दोनों के बीच में अभी nocontactsituation है ना, तो आपके पर्सन को ये भी बहुत अच्छे से आइडिया है कि कुदरत या ये यूनिवर्स आप दोनों को फिर से मिलाएगा किसी एक सर्टेन पॉइंट पर, फिर से मिलाएगा आपको यूनिवर्स। कुछ इस तरह की इंट्यूशन बोल रही है आपके पर्सन की, ठीक है। और जस्टिस भी देंगे ये पर्सन आपको एक टाइम पर आने पर, और आपके साथ न्यू बिगिनिंग करेंगे। आपके लिए ना, आपके लिए और इस कनेक्शन के लिए इसके पास एक अच्छा प्लान है ऑलरेडी, लेकिन अभी वो प्लान सिर्फ सेव कर कर रख दिया है, उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है आपके पर्सन की तरफ से, क्योंकि जो मेन अभी जो अटेंशन है वो जा रहा है काम पर और बिजनेस पर, ठीक है। लेकिन यस, अभी तो बहुत ज़्यादा स्टॉक भी कर रहे हैं आपको, और अभी आपको सॉरी भी, मतलब सॉरी भी फील करते हैं ये पर्सन, क्योंकि आपसे बात ही नहीं कर रहे हैं, इसीलिए ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सॉरी फील कर रहे हैं और चाहते भी हैं कि आपको जस्टिस मिले, आपको बताएँ, लेकिन ये बता नहीं पा रहे हैं, आपको कुछ भी नहीं बता पा रहे हैं। Let your friendship friends help you, let your friends help you. हो सकता है आने वाले टाइम में ना ये अपने फ्रेंड्स की हेल्प लेंगे आप तक पहुंचने में, या फिर ये ऐसा सोच रहे हैं एक दोस्त की मदद से ये आप तक पहुंचेंगे, क्योंकि अभी ये आपके साथ डिस्कनेक्टेड हैं, बात नहीं कर पा रहे हैं आपसे, ठीक है। ट्रस्ट। और हो सकता है गाइस कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो अपने एक्स को रिलीज़ करने में सारी एनर्जी लग रही है, आप तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, क्योंकि एक्स के साथ जो भी कनेक्शन है वो ख़त्म करना है, तभी रिकन्सिलिएशन हो सकता है यहाँ पर। देखो आपका ना कनेक्शन स्पिरिचुअल है, क्योंकि एक तो व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है, ऊपर से ये ब्लैक एंड वाइट मुझे यिन एंड यांग की एनर्जी बता रहा है, तो अभी क्लियर मैसेज है यहाँ पर कि आपके पर्सन आपसे दूर हो चुके हैं, या अभी सेपरेशन है, या फिर nocontactsituation क्लियर दिख रही है, क्योंकि आपके पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन के साथ हैं और ये इस थर्ड पर्सन को ना रिलीज़ करने में लगे हुए हैं। आप ट्रस्ट करें इन पर। थर्ड पार्टी कैसे भी हो सकती है, कोई बिजनेस डील में आ सकती है, या वर्क भी हो सकता है, या फिर कोई और पर्सन है जो इस पर्सन के पीछे पड़ गया हो, ठीक है, या फिर कोई you know एक कार्मिक अकाउंट हो सकता है जिसके साथ एनर्जी थोड़े टाइम के लिए जाएगी जाएगी इस पर्सन की, क्योंकि वो कार्मिक अकाउंट क्लियर करना है। तो अगर आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन है तो ये कार्मिक अकाउंट ही क्लियर होगा और उसके बाद आपका रिकन्सिलिएशन होगा। आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा इस प्रोसेस पर। टफ टाइम है आपके कनेक्शन के लिए, लेकिन ट्रस्ट मेन है यहाँ पर।
डिसेप्शन इसी वजह से ना, क्योंकि थर्ड पार्टी है, आपके पर्सन बहुत सारी चीज़ें छुपा रहे हैं आपसे, आपको बता ही नहीं रहे हैं। इस टाइम आपको थोड़ा कीप एन ओपन माइंड रहना पड़ेगा, ओपन माइंड रहना पड़ेगा, क्योंकि आपके सोलमेट थोड़ा सा डिफरेंट है आपसे, आपके टाइप से और आपकी एक्सपेक्टेशन से। और डिसेप्शन है इस पर्सन के अंदर, अपने स्वार्थ के लिए, अपनी खुशियों के लिए आपसे बहुत चीज़ें छुपा रहे हैं, ये छुपा के रख रहे हैं, हाइड कर रहे हैं आपसे, ताकि आप हर्ट ना हो जाएं। लेकिन ये आपको हर्ट तो कर ही रहे हैं, और ये बात बहुत अच्छे से पता भी है आपके PARTNER को कि आपके पर्सन आपको हर्ट कर रहे हैं, इसलिए तो सॉरी भी feel कर रहे हैं। बट feel कर रहे हैं, चलो ठीक है, आगे देखते हैं इनका एक्शन क्या होगा। पर गाइज आपको ये चीज़ समझनी प-, अ, सम-, समझनी चाहिए कि हर वक्त अच्छे दिन नहीं हो सकते लाइफ में, ठीक है। चीज़ें आती हैं लाइफ में चैलेंज बनकर, हमें बहुत कुछ सिखाती भी है। तो इन चीज़ों पर आप थोड़ा विश्वास करना सीखिए और हर एक सिचुएशन को एज अ चैलेंज एक्सेप्ट करें ताकि आप कुछ नया सीख पाएँ। लाइफ में सब कुछ प्यार मोहब्बत, ठीक है, साथ में रहना ही इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। कभी-कभी सेपरेशन भी बहुत अच्छे लेसन लाइफ में लेकर आते हैं, टारगेट लेकर आते हैं जिस पर हम काम करते हैं और फिर हमारी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाती है। ये लाइफ बहुत ही बहुत ही एक डिफ़िकल्ट, आप कह सकते हैं एक बहुत ही डिफ़िकल्ट एक एग्ज़ाम, एग्ज़ाम है, ठीक है, हमारी एक परीक्षा है जो आप अपने फ्यूचर के लिए कर रहे हो, यूनिवर्सिटी में पास होने के लिए कर रहे हो, वो कुछ भी नहीं है। लाइफ बहुत डिफ़िकल्ट है। यहाँ पे अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, अपनी लाइफ को कंट्रोल करना, एक साथ हर चीज़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन क्योंकि देखो आप लोग क्योंकि किसी के डिवाइन काउंटर पार्ट हैं तो डेफिनेटली आपकी एक जर्नी भी डिफरेंट है दू-, दूसरों से। दूसरे लोग जो होते हैं ना, वो छोटे से ही, अ, चीज़ों को पाकर खुश हो जाते हैं और वैसे ही एक ऑर्डिनरी लाइफ जी लेते हैं। बट आप तो ऐसे नहीं दिख रहे हो ना, आपके तो सपने ही बड़े-बड़े हैं, नई-नई चीज़ें आपको लाइफ में अचीव करनी है, आगे बढ़ना है, हर एक चीज़ अचीव करने के बाद दूसरे पे मूव कर जाना है। तो ऐसा, ऐसी सोच हर किसी की नहीं होती। कुछ लोग तो बस इतनी पढ़ाई कर ली, अब बस आगे नहीं पढ़ना, बहुत हो गया, इसी पे रहना है, आगे और कुछ नहीं करना। लेकिन जो एक बहुत क्रिएटिव और जिनकी स्पिरिचुअल जर्नी होती है ना, उनको उनके अंदर एक क्यूरियोसिटी होती है कि कुछ नया सीखना है, कुछ नया, कुछ नहीं मिल रहा तो भगवत गीता पढ़ते हैं कि कुछ नया सीखने को मिल जाएगा वहाँ से, या फिर किसी, अ, एक मंदिर हो आते हैं, वहाँ से कुछ अच्छी knowledge मिल जाएगी, कुछ नया कुछ सीखने को मिलेगा।
इस तरह की कुछ क्रिएटिविटी, बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है आप लोगों के अंदर, जो कि है। तो सेपरेशन आ रहा है, कुछ नया सीखने के लिए आ रहा है आपके लिए, तो इसमें ज़्यादा फ्रस्ट्रेट नहीं होना। आपके पर्सन अपने एक प्रोसेस में बिजी हैं, आप अपने आप, अपने आप को बिजी करो किसी ना किसी प्रोसेस में, ठीक है। और ट्रस्ट आपको बना के रखना पड़ेगा इस कनेक्शन में, तभी जाके कुछ हो सकता है। और ज़्यादातर लोगों के तो लाइफ में ऐसा भी लग रहा है कि यूनियन अब इतना मैटर नहीं करता, क्योंकि लाइफ ने इतना कुछ सिखा दिया, इतना हार्डशिप दिखा दी है कि अब शायद मन हट गया है। कुछ ऐसी भी वाइब आ रही है यहाँ पर। आप लोग सोचते हो क्या ही मिल जाएगा यूनियन होने से, क्योंकि जो लाइफ की जो डिफ़िकल्टीज है ना उसके साथ जीना सीख लिया है कुछ लोगों ने यहाँ पे। I don't know why, but मुझे ये वाइब आ रही है यहाँ पे इन कार्ड्स को देखकर। तो आपके लिए यूनियन होना ना होना मैटर नहीं करता इतना। आपके पर्सन, जब आप इस स्टेज पर पहुँच रहे हो ना, तो आप मुझसे लिखवा लें कि अब आपके पर्सन आपके लिए ना परेशान होना शुरू कर देंगे, क्योंकि आप ज़्यादा जो वाइब्स आप भेजते हो अपने पर्सन को, जो एनर्जी भेजते हो, वो उन्हें मिलेगी नहीं, और जब नहीं मिलेगी ना तो वो परेशान हो जाएंगे, वो आपके पास आएंगे, फिर वो आपको यकीन दिलाएंगे कि ये चीज़ें भी ज़रूरी हैं लाइफ में, शादी, घर बसाना, घर बनाना। कब तक आप एक सिंगल टायर मतलब पहिए पर अपनी गाड़ी आगे बढ़ाओगे? आपको दूसरे पहिए की भी ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपके PARTNER हैं, और वो आएंगे आपके पास। बट अभी अगर आप इस स्टेज पर आ गए हो ना कि आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता यूनियन हो ना हो, खुशी मिले ना मिले, तो ये आपकी प्रोग्रेस है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जीना छोड़ रहे हैं या आप इरिटेट, मतलब आप, आपके पास सोर्सेज नहीं है खुश होने के लिए, ये आपकी प्रोग्रेस है। इसको प्रो-, प्रो-, प्रोग्रेस में काउंट कीजिए कि आप खुद से कंप्लीट feel करते हैं और आपको ज़रूरत ही नहीं है किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। तो ये एक प्रोग्रेस है आपके लिए, तो इसको, इसको सोच के आपको रिग्रेट नहीं feel करना है। खुश होइए कि आप ऐसा सोच रहे हैं, आप कितने, you know, आप कितने ज़्यादा स्ट्रांग बन चुके हैं, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है, टेंशन हट रही है लाइफ से, तो यही तो चाहिए आपको। बाकी आपके पर्सन अभी बिजी हैं, समझ जाइए कहाँ पर, और जल्दी ही यहाँ से फ्री होकर वो आपके पास आके रहेंगे, क्योंकि आना ही है। अगर आप लोग डिवाइन काउंटर पार्ट हो एक दूसरे के, तो आना ही है आपके पर्सन को। यहाँ से भी देख लेते हैं कुछ कार्ड्स। डिवाइन फेमिनिन बन रहे हो गाइज आप, और डिवाइन फेमिनिन कंप्लीट जब हो जाती है ना तभी वो बनती हैं ऐसे। यस, बाउंड्रीज, आप खुद बाउंड्रीज बना रहे हो अपने आसपास कि आप अच्छा कर सकते हैं, सब कुछ ठीक हो रहा है। और देखना आप जब परफेक्ट डिवाइन, अ, फेमिनिन बन जाएंगे ना, आपके पर्सन खुद आपके पास आएंगे। मैनिफेस्टेशन करते रहिए, मैनिफेस्टेशन ऐसे ही चीज़ें ठीक हो जाएंगी आपकी लाइफ में। ओके, थोड़े से मैसेजेस देख लेते हैं, क्या बोलेंगे ये आपको।
I am trying to find my purpose. Purpose find कर रहे हैं। I can't wait to start a family with you. I do believe faith is the reason for us. Yes, and I will never say I love you unless I mean it hundred percent. देखो वैलेंटाइन वीक है ये, कल वैलेंटाइन डे है, खुद भी Tarot कार्ड रीडिंग्स देख रहे हैं, फिर भी आपको प्रपोज नहीं कर रहे हैं। तब तक नहीं करेंगे जब तक इनको अंदर से रियलाइज़ नहीं होता कि हाँ यही मेरा पर्सन है, इसी से मुझे शादी करनी है, यही है लाइफ PARTNER। क्योंकि अपना पर्पस भी फाइंड कर रहे हैं। जब पर्पस फाइंड करता है ना कोई इंसान, तो वो अपने डिवाइन काउंटर पार्ट तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा। तो या ये, ये पर्सन आप तक पहुंचेंगे, डोंट वरी। देखो ये आएंगे आपके पास रिकन्सिलिएशन के लिए, ये पर्सन आएंगे क्योंकि आप इसके ट्रू लव हैं। तो आपको ट्रस्ट करने की ज़रूरत है यहाँ पर। ट्रस्ट कीजिएगा इस, इस प्रोसेस पर, अपने PARTNER पर, इस कनेक्शन पर। और अगर आपको खुद से कंप्लीट feel होता है और आपको नहीं यूनियन की इतनी ज़रूरत है तो ये प्रोग्रेस है, इसको रिग्रेट में काउंट मत करना। ओके, आई होप कि रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, आपको पसंद आएगी। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।